नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल Facts Duniya में। दोस्तो, flowers और उनकी खुशबू सबको पसंद होती है और आज हम अपने इस वीडियो में बात करेंगे कुछ flowers के बारे में जो देखने में तो बहुत ही सुंदर हैं लेकिन उतने ही अजीब भी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और बढ़ते हैं आगे। Number one, Yulan magnolia bird flower. किसी पक्षी की तरह दिखने वाला यह फूल यूलान मैग्नोलिया बर्ड फ्लावर है। यह मूल रूप से चीन की प्रजाति है। चीन में इन फूलों को पवित्रता के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। यूलान मैग्नोलिया अक्सर बसंत ऋतु में खिलते हैं और ये छोटे पक्षियों की तरह दिखते हैं, जिसे आसानी से आप इन इमेजेस में देख सकते हैं। बढ़ते हैं अपनी लिस्ट के अगले फ्लावर की ओर। नंबर दो, आर्किसीमिया। इसे मंकी आर्किड भी कहा जाता है। ये दुर्लभ प्रजाति का आर्किड पेरू और इक्वाडोर के दक्षिण पूर्वी भागों में पाया जाता है। यह फूल ऊपर से देखने में एक बंदर के मुंह जैसा दिखता है तथा इसकी सुगंध संतरों के छिलकों की खुशबू की तरह होती है। इसी लिस्ट में अगला फ्लावर है एंगुलोवा यूनिफ्लोरा। दक्षिण अमेरिका में पाया जाने वाला यह पुष्प सबसे बड़े आर्किड्स में से एक है। देखने में ऐसा लगता है जैसे फूल के अंदर कंबल में लिपटा हुआ एक छोटा बच्चा लेटा हो। इसी वजह से इसका दूसरा नाम स्वैडल्ड बेबी आर्किड भी है। क्रीम कलर की पंखुड़ियों वाले इस फूल की सुगंध दालचीनी की तरह होती है। नंबर चार, कैल्सिलेरिया यूनिफ्लोरा। इस फूल को वर्जिन स्लिपर के नाम से भी जाना जाता है। दक्षिण अमेरिका में मिलने वाले इस फूल की खोज चार्ल्स डार्विन ने की थी। बेहद खूबसूरत दिखने वाला यह फूल एक हंसते हुए एलियन की तरह दिखाई देता है, जो कि आप इन फोटोज़ में देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं इस लिस्ट के सबसे आखिरी और पांचवें फूल की तरफ, जिसका नाम है बर्ड ऑफ पैराडाइज। इसको क्रेन फ्लावर के नाम से भी जाना जाता है। यह लॉस एंजलिस का ऑफिशियल फ्लावर भी है। यह फूल साउथ अफ्रीका में पाया जाता है। इसका उपयोग पार्टीज और समारोहों में सजावट के लिए किया जाता है। वैसे इन सभी में आपको कौन सा फ्लावर सबसे अच्छा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, इस लिस्ट में अभी बहुत से flowers बाकी हैं, इनका अगला पार्ट हम आपके लिए जल्द ही लेकर आएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को LIKE करें, SHARE करें और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।